और मेरे देश के नौजवानों कैसे हूँ आप सब तो दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं जावा की स्क्रेंबलर के बारे में जो आपको कुछी महीनों में इंडिन मार्केट में देखने को मिलने वाली है दोस्तो जैसा कि आप सभी को पता है CB350 RS, Meteor 350 और Swart Pillion 250 ये सब एक स्क्रेंबलर बाइक है और जाता स्यादा लोग स्क्रेंबलर बाइक की तरफ फॉर्वर्ड हो रहे हैं क्योंकि आप में से भी बहुत साए लोग होंगे जिनको ट्रेवलिंग और आफ रोडिंग करना पसंद ह और ये बाइक उनी परपस के लिए बनाई जाती है और दोस्तो यहाँ पर जावा ने भी प्लैन कर लिया है कि वो अपने सेग्मेंट में भी एक स्क्रेंबलर बाइक को इंडिन मार्किट में उतारेंगे दोस्तो इसका जो डिजाइन लेंग्विज रहेगा वो सेम जावा 42 उसे inspired रहेगा बस आपको कुछ cosmetic changes देखने को मिलने वाले हैं आईए हम बात करते हैं कि आपको क्या क्या changes देखने को मिलने वाले हैं दोस्तो पहले हम बात करते हैं स्पोक वील्स की अभी की जो जावा आती है उसमें आपको alloy wheel देखने को मिलने वाले हैं क्योंकि जो स्पोक को प्रोटेक्ट करता है वहीं पीछे आपको ट्विन स्प्रिंग सस्पेंशन देखने को मिलेगा और दोस्तों अगर एक्जॉस्ट की बात करें तो यहाँ पर जो आपको एक्जॉस्ट एकदम बोरा सा देख रहा है मतलब उसको थोड़ा काटा गया है तो ऐसा एक्जॉस्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा जो स्टॉक एक्जॉस्ट आएगा कैटलेटिक कनवर्टर के साथ वो आपको देखने को मिलेगा दोस्तों बात करें पीछे के टायर की तो इसमें आपको 140 सेक्शन का टायर मिल सकता है और इसमें आपको मड़ फ्लैप भी देखने को मिल जा तो मेरे हसाब से यह सीट सरफ राइडर के लिए बढ़िया है और थोड़ी जो स्पेस रहेगी वो आपके लगेज केरी के लिए रहने वाली है दोस्तो बात करें सेफ्टी की तो इसमें आपको डूएल चैनल ABS मिलेगा और डूएल डिस्क के साथ आपको ये बाइक अविलेबल होने वाली है दोस्तो इंस्ट्रूमेंट कंसोल अभी इसका शो नहीं हो रहा है हो सकता है आपको एनलोग देखने को मिले या फिर हो सकता है कि आपको डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल देखने को मिल सकता है राइडिंग पॉस्चर की बात करें तो स्क्रेंबर बाइक के जो राइडिंग पॉस्चर रहता है वो अपराइट होता है तो आपको शोडर पेन या पाम पेन जैसी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है क्योंकि यह मेंली लॉंग टूर के लिए बनाई जाती है इसलि दोस्तो बात करें इंडिकेटर की तो इसमें आपको बल्ब इंडिकेटर देखने को मिलेंगे हाला कि स्पॉर्टेड इमेजर में साफ साफ नहीं दिख रहे कि आपको LED मिलेंगे या आपको बल्ब देखने को मिलेंगे लेकिन आपको सर्कुलर में मिलता है तो मुझे लगत का तो दोस्तों यही कुछ फीचर्स के साथ आपको जावा की स्क्रेंबलर बाइक देखने को मिलने वाली है हाले कि अगर बात करें इसके एक्सपेक्टेड प्राइस की तो इसका जो एक्सपेक्टेड प्राइस रहेगा वो रहेगा अराउंड 1,83,000 एक शोरूम डेली यह इस शेर करो और अगर आप चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बैल ऐकन दबा दो क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियो लाता रहता हूं और आपको यहाँ पर मेरा इंस्टाग्राम यूजरनेम शो हो रहा होगा तो जाओ मुझे वाँ जाके फॉलो कर करो और अगर आपको वहाँ कुछ डाउट है तो आप मुझे डियम कर सकते हो अभी के लिए थैंक्स टिल देन बेट फॉर मैं न्यू अपकमिंग वीडियो जुए